कहानी घर घर की fame actress rinku dhawan industry की सबसे एंटरटेनिंग और अनुभवी शख्सियतों में से एक हैं। उन्होंने कई सालों में कई टीवी शो में अहम रोल निभाकर लोगों के बीच पहचान बनाई। rinku ने पिछले साल मशहूर टीवी शो Bigg Boss 17 में भी हिस्सा लिया था। निजी जीवन में rinku की शादी kiran karmarkar से हुई थी और यह जोड़ा 15 साल तक साथ रहा। हालांकि उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि इस जोड़े के अलग होने के बाद उन्हें अपनी जिंदगी के कुछ सबसे मुश्किल दिनों का सामना करना पड़ा। 2002 में rinku dhawan ने मशहूर टीवी एक्टर kiran karmarkar से शादी की। rinku और किरण की मुलाकात 2002 में कहानी घर घर की के सेट पर हुई थी। rinku किरण की बहन की भूमिका निभा रही थी। उनकी दोस्ती बढ़ी और दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली। कई मुद्दों का सामना करने के बाद उन्होंने 2015 में एक दूसरे को तलाक दे दिया। हालांकि तलाक के बाद एक्ट्रेस को गंभीर आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ा। उनके जीवन में इस बड़े बदलाव के बाद उनका डाउनफॉल शुरू हो गया। इस दौरान किरण ने कुछ सबसे बुरे दिनों का सामना किया। पति से तलाक के बाद rinku dhawan को इंडस्ट्री में काम मिलने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा। इस मुश्किल दौर में उनके पास गुजारा करने के लिए भी पैसे नहीं थे। एक बार उन्होंने खुलासा किया था कि उनके खाते में खाने पीने के लिए 10 रुपए भी नहीं थे। हालांकि आर्थिक स्थिति से लड़ते हुए उन्हें अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना था। अपने जीवन के इस मुश्किल दौर के बाद rinku dhawan फिर से टीवी शो में नजर आईं। 2020 में rinku स्टार भारत पर टेलीकास्ट होने वाले comedy drama TV series Gupta brothers में नजर आईं। उन्होंने टीवी शो क्राइम अलर्ट में भी गेस्ट रोल निभाया। इन शो के अलावा rinku टीवी सीरीज अपनापन बदलते रिश्तों का बंधन का हिस्सा थी। यह शो सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन पर टेलीकास्ट होता था। Colors टीवी पर मशहूर टीवी शो Bigg Boss 2017 में अपनी एंट्री के साथ एक्ट्रेस अपने फैंस के सामने एक अलग अंदाज में आईं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।